हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब एक बार फिर हम हाजिर हैं आपके लिए कुछ देशों की जानकारी लेकर आपके अपने चाइनल साइन्स टिक फैक्ट्स में तो वहें इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं मिडल इस्ट सिटीज के बारे में जी हाँ दोस्तों कि आप जानते हैं इतिहास में कसनिया के नाम से प्रसिद तुर्की शहर इस्तामबूल के नाम से जाना जाता है यह शहर दुनिया के उन शहरों में नाम चीन है जो दो महादेशों में है यूरोप और एशिया इन दोनों में बसा है दोस्तों, इस्ताम्बूल में परंपरा की आदोनिक्ता, धर्म और धर्म निर्पेट जिवन शैली से मेल होता है, यही खास बात है जो इस शहर को जादूई बना देती है, बात करें इस्ताम्बूल के इतिहास की तो इसका इतिहास करीब 2600 साल तक जाता है, जहां कई शासकों इस शहर पर कबजे करने की कोशिश की, जिसमें इरान के ग्रीक, रोमन, आटोमिन भी शामिल है, जिन लोगों को नाइट लाइफ इंज्वाए करना हो, उनके लिए इस्ताम्बूल एक बड़िया शहर है, जो लोग यहां बाहर निकल कर पाठी करना या फिर शराब पीना च शहर है, जो दो महाद्वीप में फैला है, इसका 3 प्रतिशत भाग यूरोप में और 97 प्रतिशत एशिया में आता है, एशिया में आने वाले इस्ताम्बूल के भाग को एनाटोलिया भी कहा जाता है, इस्ताम्बूल तुर्की का सबसे ज़्यादा पॉपॉलेशन वाला शह तब्दील किया गया हो, इस्ताम्बूल में मौजूद है, और करीब 1461 से मौजूद इस्ताम्बूल का बाजार दुनिया का सबसे पुराना और बड़ा बाजार है, इस्ताम्बूल में मौजूद शॉपिंग मौल को इंटरनाशनल कॉंसलिंग और शॉपिंग सेंटर ने 1995 म में दुनिया का बेहतरिन शॉपिंग मॉल करार दिया है दोस्तों मतलब इस्तांबूल के बजार में आपको हर चीज मिल जाएगी इस्तांबूल शहर तुर्की के 27 फीस्टी जीडीपी का हिस्सा है तो वहीं तुर्की के 20 प्रतिक्षत इंदस्ट्री के मजदूर इस्तांबू इस्तांबूल तुर्की के 5 में से 2 हिस्सों का टैक्स रेवेन्यू भी इखटा करता है इस्तांबूल यूनिवरस्टी 1453 में बनी जो कि एक काफी पुरानी यूनिवरस्टी है यहां सिक्षा के मामले में कानून मेडिकल और टेक्नलोजी कोर्स के साथ साथ सभी तरह के कोर् इंजिनिरिंग की डिगरी देने वाली उनिवरस्टी इस तांबूल में पाई जाती है दोस्तों उमीद करता हूँ आपको हमारी ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी और आज की इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों आपको हमारी इस देश से जुड़ी जनकारी क लेकर तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों